Swift या Swift code kya hota hai, Swift code का इस्तेमाल कहाँ किया जाता है, किसी भी बैंक का Swift code कैसे पता कर सकते हैं, क्या आप भी इन सारे सवालों का जवाब जानना चाहते हैं? तो बने रहिए हमारे साथ इस video में लास्ट तक और जानते हैं इन सारे सवालों का जवाब इस video में। Let's begin. सबसे पहले हम समझते हैं Swift के बारे में। Swift kya hota hai? Swift जिसकी फुल फॉर्म होती है society for world wide inter bank financial telecommunication. यह एक मैसेजिंग नेटवर्क है जिसका उपयोग वित्तीय लेन देन से संबंधित कार्यों के लिए किया जाता है। यह बैंकों को एक इनक्रिप्टेड कोडवर्ड मैसेज देता है। इससे इंटरनेशनल ट्रांजैक्शन में होने वाली त्रुटि काफ़ी कम हो जाती है। इसकी शुरुआत 3 मई 1973 में की गई थी, जिसका मुख्यालय बेल्जियम की राजधानी ब्रसेल्स में है। Swift code kya hota hai और इसका इस्तेमाल कहाँ किया जाता है? Swift code एक प्रकार का बैंकिंग कोडवर्ड होता है जिसका उपयोग अंतर्राष्ट्रीय लेन देन के लिए किया जाता है। जिस प्रकार से हम भारत के अंदर एक बैंक से दूसरे बैंक में पैसे भेजने या मंगवाने के लिए IFSC code का इस्तेमाल करते हैं, ठीक उसी प्रकार एक देश से दूसरे देश में पैसा भेजने या मंगवाने के लिए Swift code का उपयोग किया जाता है। यह कोड हर बैंक को एक अलग पहचान देती है, इसलिए इसे BIC यानी बिजनेस आइडेंटिफायर कोड्स के नाम से भी जाना जाता है। Swift code 8 या 11 डिजिट का होता है, जिसमें बैंक का नाम, बैंक की लोकेशन तथा बैंक की ब्रांच की जानकारी शामिल होती है। इसे अच्छी तरह से समझने के लिए एक एग्जाम्पल देखते हैं। जैसे कि ये स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की हेड ऑफिस का Swift code है, जिसका फर्स्ट 4 डिजिट बैंक का कोड होता है। उसके बाद के 2 डिजिट कंट्री कोड को दर्शाता है, जैसे इंडिया के लिए IN का प्रयोग हुआ है। उसके बाद का 2 डिजिट लोकेशन कोड होता है एंड लास्ट का 3 डिजिट ब्रांच कोड होता है। इससे किसी पार्टिकुलर ब्रांच के बारे में पता चलता है। किसी भी बैंक का Swift code कैसे पता करें? अगर आप किसी भी बैंक के मेन ब्रांच या हेड ऑफिस का Swift code जानना चाहते हैं तो सिंपली गूगल पर सर्च करेंगे बैंक का नाम, जिस बैंक का आप Swift code जानना चाहते हैं, उसके बाद Swift code, जैसे बैंक ऑफ इंडिया के हेड ऑफिस का Swift code पता करने के लिए सर्च करेंगे bank of India swift code. इसका इस्तेमाल आप बैंक ऑफ इंडिया के किसी भी ब्रांच के लिए कर सकते हैं, लेकिन यदि आप किसी पर्टिकुलर ब्रांच का Swift code पता करना चाहते हैं तो इसे आप दो तरीके से पता कर सकते हैं, ऑफलाइन और ऑनलाइन। ऑफलाइन पता करने के लिए आपको अपना बैंक जाना पड़ेगा, जिस बैंक में आपने खाता खुलवाया है बैंक में आप बैंक मैनेजर से Swift code की जानकारी ले सकते हैं। दूसरा तरीका है ऑनलाइन। इसके लिए सिंपली गूगल पर सर्च करेंगे swiftcode.com।
जो पहला वेबसाइट आएगा उस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद कुछ इस प्रकार का इंटरफेस ओपन होगा। सबसे पहले यहाँ कंट्री सेलेक्ट करेंगे, उसके बाद बैंक का चयन करेंगे जिस बैंक का आप Swift code जानना चाहते हैं। उसके नीचे सिटी का चयन करेंगे जो आपके गांव या शहर के नज़दीक होगा। एंड लास्ट नीचे उस पर्टिकुलर ब्रांच का Swift code शो होगा जिसका इस्तेमाल आप अंतर्राष्ट्रीय लेन देन के लिए कर सकते हैं। इस वीडियो को लास्ट तक देखने के लिए आपका धन्यवाद। जानकारी अच्छी लगी तो इस वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें।